प्विक प्र । बी कंटेनियु बात करते हैं हमारे स्चेप्टर के और हमारा स्चेप्टर है नाइनटर टेली कर रहे हैं है यह चैप्टर को उपनिघन ठीश्ट्र को हमने लोग या नॉन प्रोफिट और्गनाईजेशन एसे संगठन जिनका प्रोफिट अर्ण करना नहीं है उनली पूर सोसल सर्वीस यानि बोच्त यहीं जो मेन अब्जेक्ट होता है सोसल सर्वीस करना होता है तो आज इसके कि हम नॉन ट्रेडिंग और्गनाईजेशन एंड प्रोफेशनल जो परसन है उसकी डेफिनेशन पढ़ेंगे उसमें कौन-कौन से टॉपिक्स है उस टॉपिक्स को यहां पे खेली किया दाएगा लेट्स के लिए तो हम आगे बढ़ते हैं इसमें देखते हैं कौन-कौन से है चेप्टर है अकाउंटिंग फोर नॉन ट्रेडिंग और्गनाईजेशन एंड प्रोफेशनल परसन देखना इसमें गलोशेरी के दिवी हैं नॉट फोर प्रोफिट और नॉन ट्रेडिंग और्गनाईजेशन देखो इसको किलियर कर देता हूँ यानि यह जो chapter है एन पी हो not earn profit इसका जो main object है only शिर्फ service social service करना है not profit earn non-profit organization का जो main object है only for service करना है social service करना है profit नहीं करना और example हम बत्याते हैं गोरवेंट hospital गोरवेंट hospital में medicine हमें फिरी मिलती है डॉक्टर सी राई जो डॉक्टर से हम consult करते हैं वह free of course होता है तो जो है उनका सिर्फ social work करते है social service करते हैं इसकूल देखते हैं government school देखते हैं government का कलब होते हैं society होती है जो out of free of out of course से available करवाते हैं पूरी service free देते हैं तो उनका जो main object होता है वो social service करना होता है अब देखते हैं इसमें क्या meaning क्या definition क्या define कर रखा है तो जहां से देखना not for profit organization are those organization who objective in not profit earn बात वहीं आ रही है कि इनका जो object profit earn करना नहीं है बट टू रेंडर service यानि social service करेगी यह टू इट्स members and to the society इसके जो members है जो society है जो कलब बनाया हुआ है जो एक शमुए बनाया हुआ गेदरिंग है persons की वो सिर्फ social service करेगी उनका जो main motto है social service करना है अब इसमें social service तो किया जाएगा अब इस social service में किस को один debut किया जाएगा उसके बारे में हम आपको बता देते हैं देखना किस-किस को लिया गया है यहाँ देखना कोशिस करना ज्यान से समझने कोशिस करना जैसे इसमें बताय गया है किस-किस को प्रोफिट अन करना नहीं है सोचल वर्क करना है अब बात आती है यहां पे एन पी ओ नोन ट्रेडिंग और गनाईजेशन जान से देखना समझे कोई से करना नोन ट्रेडिंग और गनाईजेशन में कौन कौन से अकाउंट है या क्या प्रका करते हैं अपी ओ में अकंट कौन कौन से मेंटन के दाते है तो ध्यां देना सबसे पहले किया जाएगा यहां पर है रिष्यप्ट है एड और हदो कि निर्मेंट अपाइड दूसरा है इनकम इन ऐख पेंडिच इंकम एंड डीचर अकाउंट तीसरा यहां पर बैलेंस सीट समझने कोशिश करना इसमें तो मेन अकाउंट है मेन अकाउंट तीन अकाउंट ही मेंटेन के जाएंगे रिचेपटर में हम इन प्यवनटों को यहां पर पढ़ीएंगे ज्यांसिद्यन अब पूरा डिफवाइंट किया आएगा और बैलेंचिप में किसको केशे केशे राइट किया दाएगा वो थोड़ा हुं हम यहां पर सोटली पड़ते हैं फिर इनका 1-1 का टोटल लेते हैं इसमें पूरा डिफाइन किया आपको लेटीए अब लेते हैं इसमें अप जहाँ देना देखना Re시quépt or payment की बात आ रही है तो receipt or payment में किसको क्या लिया गया है Recheap and payment account is summary of case and bank transaction जहाँ देना receipt or payment account है यह summary है किसकी है case and bank के जो transaction है हो है Let's clear prepare at the end of accounting period जो एक accounting period होता है उसके एंडिंग में इसको प्रिपेर किया जाएगा इट्स रिकोर्ड और रिशिप्ट एंड पेमेंट वेदर ओफ रिवन्यू और कैपिटल नेचर एंड एर्रेस्पेक्टिव ओफ दा पीरिएट टू विच दा रिलेटे यानि कहने का मतलब क्या है जान देना रिशिप्ट और पेमेंट अकाउंट किस से रिलेटेड है केस एंड बेंग ट्रांजेक्शन केस एंड बेंग ट्रांजेक्शन से क्या है ये रिलेटेड है इसमें जितने भी बेंग और केस से रिलेटेड ट्रांजेक्शन है वो इन है इन हो रहे हैं तो उसको लिखा जाएगा recipe side अगर payment out हो रहा है यानि जान देना case case की बात हो रही है case in हो रहा है तो recipe side हो गया और case क्या हो रहा है out हो रहा है तो ये payment side record किया जाएगा अब इसमें बात आ रही है कौन कौन से year के case आएंगे करंट येर लाश्ट येर और नेक्स येर ध्यान देना अकाउंट रिचिप और पेमेंट अकाउंट में करंट येर से रिलेटेड लाश्ट येर से रिलेटेड और नेक्स येर से रिलेटेड सारे ट्रांजेक्शन को रिकोर्ड किया जाएगा और इसको अच्छी तरीके से हम आगे यहां पर explain करेंगे बात करते हैं आगे क्यों चलते हैं Income and expenditure account यह क्या है Income and expenditure account is the summary of income and expenditure for the year कहने का मतलब क्या कर रहा है Income and expenditure है इसमें एक summary लिया जाएगा कितना income हुआ और कितना expense हुआ यहां देना पटा जाएगा income and expenditure देखना Income और expenditure एक side income क्योंगी दूसरी side किस क्योंगी expenditure क्योंगी एक side income क्योंगी एक side expenditure क्योंगी इसमें यहां पे All Income and all expenses को राइट किया जाएगा बट ध्यान देना यहां पे All Income और All Expenses को तो राइट किया जाएगा बट ओनली छिर्फ करंटियर करंटियर से रिलेटेड जो भी income और expense है सिर्फ उसी को यहां पे राइट किया जाएगा लास्टियर और नेक्स्टियर से रिलेटेड कोई भी जो आइटम हो उसको यहां पे रिकोर्ड नहीं किया जाएगा है जान देना इस से पहले हमने क्या पढ़ा था जो हमारा था Ro事 रिच्ट एन्द पेमेंट अकाउंट में के संड बैंक से ट्रांजेक्शन के के यहां खें के से इसको भी या आगे पड़ेंगे हैं अब बात करते हम यहाँ पे आगे इसमें का देखना क्या कह प्रोफिट एंड लोस अकाउंट यह किस की तरह बनाए जाएगा प्रोफिट एंड लोस की तरह बनाए जाएगा क्योंकि प्रोफिट एंड लोस को राइट किया जाता है तो इसमें भी टोटल इंकम और टोटल एक्सपेंस को राइट किया जाता है इट्स शो सर्पलस और डिफीशिटी ध्यान देना दो वर्ड आ रहे हैं मारे पास सर्पलस और डिफीशिटी इस सर्पलस क्या है और डिफीशिटी क्या है यहां हमारे सामने सर्पलस और डिफीशिटी दो वर्ड आ रहे हैं ध्यान से देखना एक तो सर्पलस surplus आया और एक difficulty आया surplus को बोला जाएगा यहाँ पर आधिक के क्या बोला जाएगा यहाँ पर आधिक के और difficulty का मतलोग यह कमी surplus और difficulty कौन किसे निकलेंगे income और expenditure जो अपना account प्रिपेर करेंगे उसका जो different आयेगा उसमे surplus और deficit आयेगा ज्यान देना दो चीज़ थी है मारे पास एक income था और expense एक तो income था और एक expense था suppose करना हम जब हम total करते हैं एक तो 10,000 और एक 8,000 है income हमारी 10,000 है और expense हमारा 8,000 है इन दोनों में हमारे पास यहां 2,000 का different आ रहा है यहां से देखना 2,000 का अब 2,000 balance की दर बचा income side income side balance बचा कि 2,000 income के ज्यादा है तो income का ज्यादा होने का मतलब यहां क्या है surplus income का मतलब होने के क्या होया surplus और इस 2,000 को कहा राइट किया जाएगा total करने के लिए कि total कितना होना चीए 10,000 होना चीए total 10,000 इसका मतलब income more than for expenses income more than for expenses income ज्यादा है expenses अब बात करते हैं यहां पे 10,000 यह दे रखा है 10,000 क्या दे रखा है इंकम दे रखा है और यहां पे 18,000 हमारा expense है 18,000 expense है तो इस income और expenditure में कितने का different आ गया है यहां पे 8,000 का 8,000 के अबसरा हमारे पास है expense तो क्या हो गया expense more than for income अगर income से expense ज्यादा है expense क्या है more than है तो हमारे पास यहां पे आएगा difficulty क्या हैगा difficulty होगा ठीक है और deficit का मतलग हो गया expense ज्यादा है यहनि expense ज्यादा profit है that's clear अब हम पढ़ते हैं कि income और expense डिचर में जो different आया था उसको surplus और deficit कहा गया है that's clear अब देखना क्या आएगा it is prepared on a cural basis of accounting a cural का मतलग हो गया जितना हमने earn कर लिया है पहले बताया था मैंने income और expenditure current account से related ही है not a last year and not a next year यानि current year से related जितनी भी account आएगी उन्हें को इसमें record किया जाएगा that's clear बात करते हैं अब surplus की surplus क्या है देखना जो बोला गया था जो बताया गया था अब ही वही है excess of income income excess है over expenditure यानि income excess है किसे excess है expenditure से of a not profit organization is termed as surplus यानि उसको profit नहीं मान करके उसको क्या माना जाएगा सिर्फे surplus माना जाएगा कि यहाँ excess है income excess है expense है तो उसको profit नहीं अर्ण किया जाएगा माना जाएगा उसको सिर्फ surplus माना जाएगा that's की लिए बात करते है deficit की deficit क्या है excess of expenditure expenditure excess है किसे over income से of not for profit organization यह भी क्या profit नहीं माना जाएगा या loss नहीं माना जाएगा is termed as deficit इसको क्या माना जाएगा कि shift deficit यानि कमी है यानि excess क्या है more than of income से है that's clear अब बात आती है subscription जान देना अगला जो topic पढ़ने जा रहे हैं वो है हमारे subscription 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 का मतलो गया चंदा subscription का मतलो गया चंदा भाईया इस chapter में हमें यहाँ starting में subscription पढ़ने को मिलेगा और subscription को आप अच्छी तरह के से समझने की कोशिस करना अभी यहाँ सिर्फ subscription की definition को define किया जाएगा आगे जाके हम surplus suspension के बारे में अच्छी तरह के से पूरी डिटेल यहाँ पे बताई जाएगी आप अब जिसे कोई भी organization को चलाने के लिए कोई भी संगटन है कोई भी government society है school है उसको चलाने के लिए यहाँ पे subscription की बहुत ही need होती है for example जैसे government school है वो जरजर अवस्ता में है जिसकी building खराब हो गई तो हम क्या करते है जो गाओं के जो सहर के state लोग होते है भामाशा होते है उनको हम भामाशा बनाते है यानि उनसे हम पैसा collect करते है और यहाँ पे government hospital government society government school government और भी club हो उनमें यहाँ पे इन्वेस्ट इन्वेस्ट का उनमें आपे expense किया जाता है और उसको develop किया जाता है ताकि वह ज्यादा हिदा लोगों के लिए सर्वाई हो सके अच्छी service प्रोवाइड की जा सके तो वही है यहाँ पे subscription जान देना subscription क्या है देखना इसको subscription कहने का मतलब क्या हो गया subscription एक बात करते हैं आगे legacy द्यान देना legacy यानि वसियत legacy यानि वसियत वसियत के नाम से तो समझी गए होंगे आप की वसियत यानि पुरातत्व है यानि पुराने समय से मारे पास चली आ रही है जैसे हम बात करते है दादा दादा से मिला पिता को पिता से मिला पुत्र को ये एक वसियत है assets है ठीक है जैसे हम बात करते हैं लेंड की बात कर ली बिल्डिंग की बात कर ली ये लेंड है हमारे पास पहले हमारे दादा के पास थी दादा से कहां हमाँ पही पुत्र के पास जो एक क्रंट में एक अपने परिवार में जो चलती रहती है वोगा हो गई हमारी लेगेशी हो गई हो गई तो यह कुसी जो person ने पते है और ने पर ही आगेश से आगे ट्रांस्फर होती तो देखना लेगेशी क्या कहती है लेगेशी इस दा अमाउंट रिशीवड बाई एन और्गनाईजेशन फ्रॉम दा डिसकेज परसन कहने का मतलो गया यह जो लेगेशी है हमारे पास लेंड थी और हमने अमाज दादा की लेंड थी अब इस लेंड को हमने यहां पे गोर्व सोसाइटी में तुरू कर दी या जो भी कलब है जो सर्विस करता है प्रोवाइड करवाता है सोसल सर्विस करवाता है उसको हम यहां पर प्रोवाइड करवा देते हैं तो वो क्या हो जाएगी लेगेशी हो जाएगी यानि किसी परसन के डेथ होने पर या डिसकेज होने पर उसके दोआरा किसी कलब को किसी गौर्फमेंट सोसाइटी को जो रिशीवड होता है वोई क्या होगी यहां पर legacy होती है जैस की लिए आगे बात करते हैं donation की donation की बात की जारी है यहां पर donation क्या है donation यहां बात किसी person के दोआरा किसी पर्षन का जो गेतर समुव है उसके दोआरा जो सोसल वर करते हैं उनको जो मिलता है महुंट उसको क्या बोला जाएगा है यहाँ पे डोनेशन बोलते हैं डोनेशन टू टाइप का है यहाँ पे एक तो जंडरल डोनेशन एक तो कौन सा हो गया जनरल डोनेशन और एक इस्पेसल इस्पेसल डोनेशन ज्यान देना जनरल डोनेशन और इस्पेसल डोनेशन को समझने की ओसीस करना सपोर्च की हमने गोर्वेंट इसकुल में गोर्वेंट होस्पिटल में कुछ अमाउंट डोनेट की या कुछ लेंड डोनेट किया या कुछ फनीचर डोनेट किया जान देना लेंड हो गया फनीचर हो गया प्लांट हो गया बिल्डिंग हो गया केस हो गया इन में से कोई भी पार्ट होता है जो डोनेट किया जाता है बाईदा डोनर और उस डोनर कुछ भी नहीं कहता है कि मेरे दुवारा यह आपको डोनेट किया गया है आपकिसी भी यूज में कर सकते हैं प्रत्ीकुलर किसी वर्क में यूज नहीं करना आपके इसाब से यूज किया जाएगा तो ऐसा जो डोनेट क्या कहलाएगा यहापे जनेरल डोनेशन से कहल आएगा लट की लिए यानि लेंड बिल्डिंग फंडिटर प्लांट केस है जो गोर्वेंट है वह अपने इसाफ से कहीं भी यूज कर सकती है तो वह हमारे पास जन्रले डोनेशन अब बात आती है इस पेसल डोनेशन देखना इस पेसल डोनेशन क्या है इस पेसल डोने देखना इस अट की या किसी परसं से लेंड डोनेशन हुई है तो इस लेंड के लिए वह यह यह जहीं कहा रहा है लेंट को कि इस लेंड पे यह पर सीर एक special काम हो गया that's clear देखना इनके क्या definition बन रही है यहापे general donation की है when the donor does not specific any condition कोई भी condition नहीं देता donor for using the amount of donation यानि कोई donor है वो कोई condition नहीं रखता कि कोई इसी special work के लिए मेरे donation जो भी दिया है उसको यूज किया जाएगा it is known as general donation अगई वो बात आ रही है specific या special donation क्या है it is the donation is for a specific या special purpose के लिए shape for the construction of a room और pavilion यानि कहने का मतलब है कोई donor है वो जो land दे रहा है जो building दे रहा है room बना के दे रहा है पेविलियन करके दे रहा है कि इसका एक special work की है special जो प्रपज़र टार्गेट वो ही complete होना ची यह it is known as specific या special donation that's clear अब है life membership piece ज्यान देना life membership piece life membership piece life membership piece का मतलब होता है कि जो भी member बनेगा यहां पे जो भी क्या बनेगा member बनेगा उस member से life में सिर्फ एक ही बार यहां पे एक ही बार फीस recover की जाएगी उसे बोला जाएगा life membership piece बार बार कोई भी membership piece ली नहीं जाएगी जिकना life membership piece क्या करीए it is the amount amount एसी amount received from members जो member से received हो रही है इन लमसब यानि लमसब लगवक for which he is given the membership of the organization for the whole life यानि पूरे जीवन पे एक बार ही दे दी जाएगी जैसे ए परसन है यहां पे ए परसन है इसने 5,000, 50,000, 15,000 जो भी है यहां पे पूरे जीवन पे उसने life membership fees पे कर दी जाती है whole life पे पूरे जीवन पे तो यह होगी life membership fees that's clear हमने यहां पे जो organization था NPO non profit organization था उसके जो meanings से जो के words आ रहे थे जो main main जो topic थे उसको अभी roughly यहां पे आपको एक summary बताई है अब हम आगे next video में एक के point का detail से पेली करेंगे आपको explain करेंगे तब तक के लिए आप इस जो topic पढ़ाये गया उसको आप अच्छी तरीके से देखे पढ़े और समझने की कोशिस करें फिर भी अगर कोई problem है तो मुझे comments box में comment जरूर करें thank you thank you so much change